क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आप अपनी कार का बीमा रिन्यू करवाना भूल गए तो क्या हो सकता है? सुनील नाम के एक व्यक्ति की कहानी की कल्पना करें, जिसने ऐसा ही किया। सुनील, एक गर्वित कार मालिक, अपने सावधानी पूर्वक स्वभाव के लिए जाना जाता था। लेकिन एक दिन, उसने एक महत्वपूर्ण चीज़ को अनदेखा कर दिया, अपनी कार बीमा रिन्यूअल। उसका वाहन, जो अक्सर गराज में रखा रहता था, उसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं थी। रिन्यूअल की तारीख बिना किसी की नज़र में आए निकल गई, और इससे पहले कि वो जान पाता, उसका बीमा समाप्त हो गया। एक सुबह, सुनील ने अपनी कार को घुमाने के लिए बाहर जाने का फैसला किया। यह एक सुंदर दिन था, सूरज चमक रहा था और सड़क लोगों को बुला रही थी। लेकिन, दुर्भाग्य से, भाग्य ने कुछ और ही सोच रखा था। अचानक, एक साइकिल सवार ने उसकी कार के सामने आकर अपनी कार मोड़ ली, जिससे सुनील को ज़ोर से ब्रेक लगाना पड़ा। हालाँकि वह एक बड़ी दुर्घटना से बचने में कामयाब रहा, लेकिन उसकी कार को कुछ नुकसान हुआ। पॉलिसी पर भरोसा रखने वाले सुनील को ज़्यादा चिंता नहीं थी। लेकिन जैसे ही उसने अपने दस्तावेज़ निकाले, उसे एहसास हुआ कि वो एक टन ईंटों से मारा गया था। उसका बीमा समाप्त हो चुका था। वो इसे नवीनीकृत करना पूरी तरह से भूल गया था। उसका दिल टूट गया जब उसने सोचा कि उसे कितना खर्च उठाना पड़ेगा और सड़क पर कार चलाना भी अवैध है। उसे एहसास हुआ कि एक छोटी सी चूक ने उसे वित्तीय तनाव और अनावश्यक तनाव का सामना करने के लिए मजबूर कर दिया था। आइए इस कहानी को समझने के लिए कुछ समय निकालें। ये समय पर कार बीमा नवीनीकरण के महत्व की एक शक्तिशाली याद दिलाता है। इस कार्य को भूलना या अनदेखा करना आसान है, खासकर जब आपकी कार अपना अधिकांश समय गराज में आराम करने में बिताती है। लेकिन याद रखें, बीमा केवल सड़क पर आपकी कार की सुरक्षा के बारे में नहीं है। यह आपके वित्त को अप्रत्याशित खर्चों से बचाने के बारे में भी है। वैध बीमा न होना, चाहे वो साधारण थर्ड पार्टी बीमा ही क्यों न हो, जटिलताओं का कारण बन सकता है। मरम्मत की लागत वहन करने से लेकर संभावित कानूनी मुद्दों तक परिणाम गंभीर हो सकते हैं। इसके अलावा, सक्रिय पॉलिसी के बिना आप बीमा द्वारा प्रदान किए जाने वाले लाभों से वंचित हो जाते हैं, जैसे कि व्यक्तिगत चोटों और थर्ड पार्टी देनदारियों के लिए कवर। सुनील की कहानी इस बात को रेखांकित करती है कि कार बीमा एक विलासिता नहीं है, बल्कि एक आवश्यकता है। ये केवल कागज़ का एक टुकड़ा नहीं है, बल्कि एक ढाल है जो आपको वित्तीय झटकों से बचाता है। इसलिए, अपने कैलेंडर को चिन्हित करें, रिमाइंडर सेट करें, ये सुनिश्चित करने के लिए जो भी करना पड़े करें कि आप समय पर अपनी कार बीमा का नवीनीकरण करें। आखिरकार, पछताने से बेहतर है कि सुरक्षित रहें, है ना?
याद रखें, कोई भी आपके पास नवीनीकरण के लिए नहीं आएगा। अपनी बीमा स्थिति पर नज़र रखना आपकी ज़िम्मेदारी है। किसी चूक को बोझ न बनने दें। समझदार सुनील की तरह बने, जो अब अपनी कार बीमा को नवीनीकृत करना कभी नहीं भूलता। क्योंकि आप कभी नहीं जानते कि कोने में क्या छिपा है। अगर कहानी आपको महत्व को समझने में मदद कर रही है तो अलर्ट पर आने के लिए और भी बहुत कुछ करें। अगर आपको पसंद आए तो कृपया मेरे चैनल को शेयर और लाइक करें।